अब आया उत पहाड के नीचे यह कहावत रोड़ बेज मोटर ट्रेनिंग इस्कूल के चालकों पर सटीक बैठती है क्यूंकि उन पर महाप्रबंधक ने ड्यूटी पूरी नहीं करने पर कारेवाई की है मोटर ट्रेनिंग के लिए चालक अक्सर अपनी ड्यूटी को लेकर सुर्खियों में रहे बस को साइड में खड़ा कर तास खेलते इन्हीं अक्सर देखा जाता था लेकिन महाप्रबंधक बलवंत गोदारा ने चार चालकों को निलंबित कर दिया बस स्टेंड में ही मोटर ट्रेनिंग स्कूल चल रहा है इसमें युआओ को चालक का प्रसिछड दिया जाता है रोडवेंस की चालकों की ही इसके लिए ड्यूटी लगी हुई है इनको सुबह 9 बजे से साम 5 बजे तब प्रसिछड देना होता है लेकिन यह चालक ड्यूटी पूरी होने से पहले ही दो पहर के बाद करीब 3 बजे बस स्टेंड पर लेकर पहुँच गये जीम के पास इसके सिकायत पहुची तो उन्होंने तुरंत कारवाई करते हुए उन्हें सस्पेंड कर दिया महाप्रबंधा का कहना है कि चालकों द्वारा ड्यूटी में लापरवाही की जा रही थी इसकी लगातार सिकायते आ रही थी हिदायत देने के पात भी चालकों में कोई सुधार नहीं हो रहा था इसलिए उनके खिलाफ एक्षन लेते हुए सस्पेंड कर दिया गया ऐसा जी किछले कई दिन से ये शिकायत आ रहे थी जो हमारा ट्रेनिंग स्कूर है जा लाइसंस की ट्रेनिंग दी जाती है बच्चों को वो इन अडवांस लागी खड़ी कर लेते हैं जबकि रोड़ के रहें बच्चों को ट्रेनिंग दी पच्चे फीस दे रहें इस सरकार को तो हमारे जो ड्राइवर हैं, रेगुलर ड्राइवर हैं सरकार के उनका एक फ़ज है कि इनको ट्रेंम के लेकिन लगदार यह शिकायद्य देए कि तीन सवा तीन बज़े आगे खड़ी कर गरिए हूँ जब मैं खुद गया तो यह बताने गूल गया कि उनमें से मैं भी एक हूँ जिए जब मैंने जा गे ने था वो चार गाड़ियां थी मैंने रिपोड लेगे जार मुझाश करा था कौन इचा लगते नाम पूँ आपक दुधा तो रहे तो रामसूप अपक बाबुलाल है तो हो रहे हैं पूरियां चांड़ है पूरियां चांड़ है जाइध एव पूरियां चांड़ है तो यह जब शुद्युद्य।